इस ट्रमा के नेक्स पार्ट में अपसे पी का स्वागत है उससे पहले अगर आपने इसके बागी के पार्ट नहीं दिखें तो इस वचेस्ट पहले आपको उसे देख लेना चाहिए हैं तो इसके इससे चाहे तो लेसके मएन आपर करोड़ता यहां पूऑ रहा यहां इसके एक्स कर आपको नहीं जाएंस बताए परद खाले क्या है kilo क्यांग पारिशम और वुलड़तेट लोश्तों करेंके नहीं खरणे कर था इसका के लिए और सबने की जाए को इन चलता है कि आखेर कोट में अभी अभी क्या हुआ अफ़ दैड लीवी का विदा अपसेट हो जाती है और इंजंग को दिखते हैं जल्दी से जल्दी शादी हो जाती है इसका नाम है युआ निंग यहां पर केंग और कुईंटो का विदा खुश थे कि अब इंजंग ने प्रिंसे से शादी कर लिये तो इसकी पोजीशन भी काफी मुझे लेवल तक उड़ जाएगी एक इन जंग तो बिचारा अपनी ख्यालों की दुनिया में यहां पर कुईंट कहती है कि तुम दोनों को अब एक मेरिट लाइए अच्छे से चालू करनी है चिंता मत करो यह सब तो होता ही रहता है कर सकता है अगर उसके मुमेंट डेलाओ करें और कि ने तो जबरदस्ती इंजंग की शादी करवाई है तो इसकी कोई गलती होगी तभी हम सौंग को दिखते हैं जो कि अपने आप ही रोए जा रही थी दरसल इसका इंट्रोडक्शन तो उसका नंबर और भी नहीं लगने पाला अफ़दर रोड़ रोकर पूरा पहलेस भर देती है कि इंजंग की दुबारा से शादी कैसे हो सकती है वैसी तो लीवे को हेंडल नहीं कर पा रही थी अब एको लड़ की आगी उसके वेडिंग नाइट पर इंजंग यूवान परवस्ते की गई हैं आपके और मेरे डाइड इचाते थे कि हमारी शादी हो जाए उसके बाद उन दोनों स्टेट की बीच में रिष्टे अच्छे हो जाएं और उन्होंने वह कर दिया तब यह आनिंग बताती है कि मुझे भी शादी में जिंदी की भर नहीं रहना है आफ कि वानिंग कहती है कि मैं सब कुछ जानती हूं और आप चिंदा मत करें मुझे पताया कि लिवी नाम की लड़की को काफी पसंद करते हैं जो कि आपकी वाइफ है चिंदा मत करें मैं उसे भी आपकी जितना काबल बना दूंगी और उसके बाद कोई भी पैलेस में इसी वह में नहीं रहेगी जो से कंपेटिशन कर सके आप दोनों एक दूसरे के लिए परफेक्ट रहेंगे इसलिए प्लीज एक्सक्यूज मी एंचिंदा मत करें मैं आप दोनों की वैडिंग में नहीं आने वाली और मेरी लाइफ काफी अलग है सो फिर रिलेक्स इसके बाद इंज जंक से प्यार करी बैठी अब दिखते हैं की आखिर यूआ इंग का क्या होता है यहीं पर इंजाइंग लेवी के कमरे में जाने के लिए होता है बहुत सब्सक्राइब कर दो और कहती है कि आज के बाद मेरे बिना पर्मुशन के कोई भी नहीं आएगा कोई मो मेरे आसपास दिखनी भी नहीं चाहिए बिलावा आजाता है कि दरसल उसे युवानिंग बिला रही है इसके बाद लीवें युवानिंग से बात करने के लिए चाती है या युवानिंग उसे कहती है कि तुम चितना बत करें तुमसे कोई भी कॉमपेटिशन नहीं है युवानिंग नहीं तुम्हें पसंद करते हैं और तुम्हें ऐसे पनी फ्यूचर वाइब देखना चाते हैं तो मैं उसमें तुम्हारी घट करूँगी उसके बाद युवानिंग सभी को कंट्रूल करना स्टार्ट कर देती है लीवी को फुली डिसिपले बनाने के लिए कुछ चीखना पड़ेगा और आफर दैट तुम्हें एक्सांस में फस्ट आना पड़ेगा इसके लिवी थोड़ी परिशान होती है कि इतना कुछ कैसे करेगी यह उसे इतना वोट्स करती है कि उसे करना ही पड़ता है यह उसके लिए काफे स्वीट भी रहती है इसके वैसे करने भी लगती है कि यह इतने प्यार से बोल रही है तो मुझे भी करना चाहिए तक ही वानिंग सिर्फ लीवे के लिए नहीं बलकि इंजेंग के लिए उतनी स्ट्रेक्ट रहती है कि इंजेंग इनर कोट में अपनी जगह भी मजबूत कर ले और इसके बाद उसकी बाद हर कोई माने आफर दैट उसी भी थोड़ी पावर चाहिए इसके बाद इंजेंग को भी धेर सारी किताबें पढ़ने के लिए देती है ताकि बहुत ज़्यादा स्मार्ट बन जाए तबहीं इंजेंग मना करता है कि मुझे इसकी ज़रुत क्या है तबहीं वानिंग कहती है कि किसी को ज़रुत होती है कि वो कुछ ना कुछ दीखे वानिंग पहले से ही बहुत यदा स्मार्ट इंटेलिजन रहती है तो इसके आगे किसी की पिचाला की नहीं चलबाती है सभी को इसके लिए फोर्स करती है कि सभी कम खाए तब ही ज़्यादा काम कर पाएंगे इसके वा कि अगई दूनों को नोटस कर लेती है बट उन्हें ज्यादा पॉर्स नहीं करती है कि कोई बात नहीं कभी-कभी तो चलता है एंजंग के नहीं पहले इसकी ओपनेंग होने वाल थी जिसमें सभी को इन्वाइट किया जाता है पाट सैके प्रेंग से जलते हैं वो सभी को मन कर देते हैं हम यहां पर थर्ड प्रिंस की वाइब को देखते हैं जो कि लीवी की काफी अची फैंड है और अपने हजबन को स्टूपिड मानती है वह तो तैयार हो जाती है और गहते हैं कि हटो मैं तुम्हारी बात थोड़ी मानूगी इसका तो जाने लगते हैं तभी सब्सक्राइब कोई आया क्यों नहीं हाओ जिया को देखते हैं जो कि जाने के लिए तयार थी बड़ उसे पता है कि अगर वो गई तो सेकंड प्रिंस से बहुत ही बड़ी पनिश्मेंट देंगे इसके बाद थर्ड प्रिंस की वाइब तो रुकती नहीं और अफ़देर उ कभी कोई मझे मार भी देती है तो उसे कोई फरक ने पड़ता यहाँ पर हम हाओ जा को देखते हैं जो कि मना करने के बाद भी वहाँ पर इंट्र करती है आफ़देट यह सभी वहाँ पर इस मुवमेंट को काफी दा एंजॉय करते हैं फैस्टिवल तो काफी हैचे से निकल पर आफिशल वाइप देखते हैं जो कि इस सेकंड प्रिंस को रोकती है और हाओ जिया के लिए काफी परिशान भी होती है कि कहीं वह जादा कुछ सीरिस ना कर दें इसका तो कहती है कि हाओ जा तुम बाहर जाओ और जाकर पटनिश्मेंट में खड़ी हो जाओ ताकि हाओ या कम से कम सेकंड प्रिंस के गुस्टे से थोड़ी तो बच जा है उसके बाद अगले दिन हम देखते हैं कि लीव यह अपनी सारी प्रिंस के साथ होटल में कुछे इंजायमेंट करने के लिए जाती है और इसमें हाओ जिया भी सेकंड प्रिंस के मना करने के बाद भी आज भी उसे जाइन करने के लिए जाती है यहाँ बस सेकंड प्रिंस के ऑफिशर वाई उसे दूर से देख रही थी लेकिन वो हाओ जा को रोकती नहीं है तब हमें यहाँ पर अपनी सिच्टिशन बताती है कि मुझे हाओ जाया से कभी कभी जलन होती है वो जो चाहें वो कर ले कि कैसे एक मैन निक मुमन को बचाया तब लीवी जाकर इसमें पोस्ट करते हैं कहीं बार लड़कियां भी काफी पावरफुल होती है और वो इस पर पोस्ट करते हैं तब ही देखो मेरी फ्रेंट्स को कुछ बोला ना तो तुम्हारा मुह में तोड़ दूंगी इसके बाद हैं यहां जूर्द का वहां को भी हैं पर दूर् refusing स्थřieu आईता फीड़ में फिग कि यहां में अपनी सूख कहब यहां पर एक प्रिंसे वहां के excel के कि चाहिए यहांपर वो सभी का फिटा परिशान होते हैं कि मुलकियां ऊच्रीए कौन तब यहाँ आपस सेकंड प्रिंस एक बहुत ही अजीब सा लेकर आते हैं और कहते हैं कि थर्ड प्रिंस के पास बहुत सारी वाइब्स हैं जो कि बहुत ही ज़ादा ब्यूटिफुल हैं मतलब ब्यूटी का भंडार है उनके पैलस में तो उनमें से किसी को ओफिशल प्रिंसेस बना कर भीज दे जाया बात सुन लेते हैं और कहते हैं कि इनपोसिबल मैं अपनी एक एक वाइब से दिल और जान से प्यार करता हूँ और अगर उनमें से किसी को हुगा तो मैं किसी को छोड़ूंगा नहीं इसके बाद कुई डर चाती है कि नहीं नहीं यार हमें धर फ्रेंस की कोई भी वाइप नीच चाहिए समझ सकते हूं कि वो अपनी वाइप से बहुत प्यार करता है भली उनका नाम भी याद नहीं रख पाता लेकिन प्यार बहुत करता है इसके बाद उन्हें याद आता है कि सौंगवू, सौंगवू भी तो है इस पैलस में, हाँ वही लड़के जो की इंजन्ग पर डोरे डालती थी, इसके बाद उस सौंगवू को बड़ी अच्छे से अपने पैलस में इंवाइट करती हैं, और उसे अपनी अनोफिशियल रोट करनाटा करवाते हैं, उसके बाद वहाँ के डॉक्टर को भी कन्वेंस कर लेते हैं, कि सौंगवू काविदा बीमार है तो वह नहीं चाहबाएगी, और उसे थोड़ा धमकावी देती हैं तो वह मान जाता है, और इसके जाद मारे ये पार्टी में गतम होचाता है, थैंकि सुमच लगल सवाचाध साइब कर दो सी ठीमार हैं, कि सुमच लगल नहीं चेरे हैं कर लोगाएगी, फचिसे उने से वहाँ एकर वत्ता हैं, कि सौंछ कर थाकोता है कर दो समें से एक्मार हैं, ग रभल ते आवाएगीं सेuckt 카메라 हैं, प्ल—e quando वहाँ वहँ, तो समें से ही जाए